कोई भी त्यौहार हो, दही बड़ा बनता ही है। तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एकदम नरम स्पॉन्जी ऐसी dahi vade की रेसिपी, वे भी बहुत ही आसान बनाकर दिखाऊँगी। तो चलिए दही बड़ा बनाने के लिए मैं दोनों दाल को ले ली हूँ। ये उड़द का दाल है और मूंग का दाल, दोनों एक एक कटोरी में दाल को ले ली हूँ। इसे अच्छे से मैं दो तीन पानी से इसे साफ़ कर ली हूँ। इसे मैं फूलने के लिए छोड़ देती हूँ। दाल को हम पाँच से छः घंटा तक इसे फुला लिए। ये अच्छे तरीके से ये फूल गई है। अब मैं इसे मिक्सर में डाल के इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। आप दाल को मिक्सर में डाल दें और इसे अच्छे से आप ग्राइंड कर लें। कोई भी त्यौहार हो, दही बड़ा बनता ही बनता है, खास करके होली में ज़रूर बनता है। अब मैं इसमें एक कप के करीब पानी को मैं डाल देती हूँ। ऐसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। आप इसे अच्छे से ग्राइंड कर लें। दाल को हम ग्राइंड कर लिए हैं। अब मैं इसमें आधा चम्मच के करीब मैं इसमें नमक को डाल देती हूँ। नमक आप बाद में भी डाल सकते हैं और शुरुआत में भी थोड़ा सा आप डाल दें। मैं थोड़ा सा नमक को इसमें डाल देती हूँ। ऐसे अच्छे से हाथों से मैं फेंट लेती हूँ। आप इसे अच्छे से फेंट लें। आप जितना ही इसको फेंटेंगे ना, उतना ही ये फूली फूली स्पॉन्जी बनकर तैयार होगा। इसलिए आप इसे दाल को अच्छे से फेंट लें। मैं इसे फेंट ली हूँ। इसे मैं पाँच मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। मैं चलती हूँ इधर कढ़ाई को गर्म कर लेती हूँ। हमारा कढ़ाई गर्म है, तेल भी हमारा गर्म है। अब मैं इसमें बड़ी को बनाकर डाल देती हूँ। आप थोड़ा थोड़ा बड़ी को बनाकर हाथों से इसमें डाल दें। ये बनाना तो बहुत ही आसान है। ये बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार होता है और ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगता है और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट लगता है। मैं धीरे धीरे करके बड़ी को मैं इसमें डाल देती हूँ। गैस को आप मीडियम ही रखें तो हमारा दही बड़ा जो है ये खिला खिला बनकर तैयार होगा। आइए अच्छे से अंदर तक पक जाएगी। गैस को आप ज़्यादा हाई ना करें, इसे हमारा दही बड़ा जल जाएगी, ये पूरी तरह से पकेगी भी नहीं, ये अच्छे से फूलेगी भी नहीं। ये देख रहे हैं ना दोस्तों, कितना अच्छी तरीके से ये फूल कर तैयार हो गया है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो मैं इसे दूसरी तरफ़ पलटा लेती हूँ। आप इसे सावधानी से इसे अच्छे से आप पलटा लें और इसे घुमा घुमा कर इसे अच्छे से पकने दें। आप इसे छन्ना से चारों तरफ़ इसे घुमाते रहें कि ये अच्छे से पक जाए और ये अच्छे से पकेगा तो ये फूली फूली बनकर तैयार होगा। ये देखने में लग रहा है ना कितना फूला फूला और कलर भी कितना देखने में अच्छा लग रहा है और खाने में भी ये उतना ही स्वादिष्ट होगी। तो हमारा दही बड़ा का पकौड़ा जो है ये बनकर तैयार है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। आप इसे ज़्यादा लाल ना करें, इतना ही में आप रहने दें और इसे अच्छे से आप तेल को अच्छे से छान कर इसे निकाल लें। मैं दही बड़ा को निकाल लेती फिर से मैं उसी तेल में एक बार और दही बड़ा को मैं छान लेती हूँ। हाथों से मैं गोल करके तेल में मैं बड़ी को डाल देती हूँ और बड़ी को मैं डाल के इसे अच्छे से मैं पका लेती हूँ। अब धीरे धीरे करके बड़ी को आप डाल दें। आप बड़ा या छोटा आप कर सकते हैं। मैं इसे चारों तरफ़ से मिला के इसे पका लेती हूँ। आप इसे पलटा लें और इसे थोड़ी देर इसे पकने दें और बीच बीच में इसे आप चलाते रहें ताकि हमारा दही बड़ा जो है ये जले नहीं और ये अच्छे से पक जाए। दही बड़ा हमारा पक गया है, अब मैं इसे तेल से निकाल लेती हूँ। आप धीरे धीरे करके तेल से दही बड़ा को निकाल लें। बड़ी हमारा बनकर तैयार है। अब मैं चलती हूँ, दही बड़े को तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए कितना फुला फुला स्पंजी बनकर तैयार है। अब मैं बड़े बर्तन में पानी को ले ली हूँ। पानी में बड़ी को मैं डाल देती हूँ और थोड़ी देर इसे मैं फूलने देती हूँ। इधर मैं एक कटोरी दही को ले ली इसे छोलनी से मैं अच्छे से इसे फेंट लेती हूँ। आप दही को अच्छे से एकदम फेंट लें। फेंटने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी को आप डाल दें। पतला आप अपना अनुसार कर सकते हैं। मैं ज़्यादा पतला दही को नहीं कर रही। मैं इसमें आधा गिलास के करीब पानी को मैं डाल दी और दही को आप इस एकदम अच्छे से इसे फेंट लें। तो हमारा दही बड़ा जो है ये अच्छे से बनकर
तैयार होगा। दही बड़ा हम दही को हम फेंट लिए हैं। अब मैं इसमें बड़ी जो है, बड़ी को मैं पानी हाथों से हल्का निचोड़ कर अब बड़ी को मैं डाल देती हूँ। सारे बड़ी को मैं दही में डाल देती हूँ। पूरे बड़ी को मैं दही में डाल दी हूँ और इसे अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। आप दही में बड़ी को अच्छे से डाल दें और इसे थोड़ी देर इसे दही में छोड़ दें कि ये पूरी तरह से बड़ी में दही एब्जॉर्ब कर लेगा।
अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार डाल सकते हैं। मैं नमक बड़ी में भी थोड़ा सा डाल दी हूँ, इसलिए मैं दही में थोड़ा नमक कम डाल रही हूँ। आप नमक अपना अनुसार ले सकते हैं और इसे अच्छे से आप मिला लें और इसे पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट में इसको छोड़ दें।
हमारा टेस्टी टेस्टी दही बड़ा बनकर तैयार है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। मैं प्लेट में इसे सजा ली हूँ। अब मैं इसमें मसाला को डाल देती हूँ। थोड़ा सा मैं गरम मसाला को डाल दी हूँ।
गोल मिर्च जीरा का पाउडर डाल देती हूँ। लाल मिर्च को मैं डाल देती हूँ।
लाल मिर्च आप अपना अनुसार ले सकते हैं, कम तीखा या ज़्यादा तीखा। हमारा टेस्टी टेस्टी दही बड़ा बनकर तैयार है। ये देखने में लग रहा है ना कितना अच्छा और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो मैं आशा करती हूँ कि हमारी ये छोटी सी कोशिश आप सभी को बेहद पसंद आई होगी। तो आप सभी इसी तरह हमें कमेंट करते रहें। आप सभी को कमेंट पढ़ना मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आप सभी को धन्यवाद।